हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चेनल में दोस्तों पिछले वीडियो में हमने हमारी health cycle, free radicals और anti-excidents और एस्टाख जांथिन के बारे में विश्टार से जानकारी लीथी पूरे tutorial वीडियो में आज के वीडियो में फिर से एस्टाखजान्थिन के बारे में बात करेंगे दोस्तो आज किसी भी समझ से कोई भी बीमारी होती है उसका कारण होता है फ्रेडिकल्स हमने ये शब्द डॉक्टर्स और अन्य लोगों के पास से कई बार सुना है तो आज हम उसके आसनी से समझेंगे उसे जानने की कोशिश करेंगे दोस्तो हमारा शरी कोशों से बना होता है और ये सभी कोश परमाणों से बने होते है और उनमें से कुछ stable molecule के रूप में होते हैं और कुछ unstable molecule और कई बार unstable molecule शरी के बाहर से भी प्रवेश करते हैं stable molecule में कक्षा के सभी इलेक्ट्रोन पेर में होते हैं इसलिए वो stable होते हैं unstable molecule में इलेक्ट्रोन की बाहर की कक्षा में पेर तुटी होते हैं इसलिए उनको किसी ओन्य मोलेक्यूल से एक इलेक्ट्रोन चाहिए होता है अपनी पेर को पूरी करने के लिए तो यह अंस्टेबल मोलेक्यूल हमारे हेल्दी सेल्स के स्टेबल मोलेक्यूल पर हमरा करता है और इलेक्टोन चीनने के लिए यह हमला करते हैं और stable molecule को unstable बना देता है इलेक्टोन की पेर तोड़के तो इस तरह वो cell भी अब three radicals में convert हो गया है वो भी damage हो गया अब वो किसी अंग्या cell से electron लेके किसी भी cell को damage कर गया और इस तरह ये chain बढ़ती जाने से बहुत सारे cells damage हो जाते हैं और हम किसी भीमारी या समस्या का शिकार बनते हैं ये था three radicals और उनकी आनिकारक असरों का concept अब बात करते हैं इसके solution की दोस्तो three radicals हमारे healthy cells को damage ना करें इसलिए हमारे शरी को चाहिए होते हैं antioxidants दोस्तो इस type के molecule के पास extra electrons होते हैं जोकि three radicals को देकर उन्हें stable कर सकते हैं इलेक्टोन देकर जिससे three radicals कोशो के stable molecule को परेशान नहीं करता और एक antioxidants करीब 19 free radicals को control करने की शमता रहते हैं तो दोस्तो इसलिए हम जब बीमार पढ़ते हैं तो इसका कारण होता है हमारे शरीर में free radicals molecule की मातरा बढ़ गई है और इसलिए हमें doctors antioxidants वाले फल से जैसे की apple हो गया berry अना ये सब खाने की सला देते हैं जिनसे हमारे शरीर को antioxidants मिलते हैं और free radicals शान्त हो जाते लेकिन दोस्तो सभी फल सबजियों में antioxidants की मर्यादा होती हैं ये स्लाइड आप स्क्रीम पर देख रहे होंगे की अलग अलग फल सबजियों की oxygen radical absorbance capacity यानि की सीधी भार्षा में बताओ तो free radicals को खत्म करने की मातरा, टमाटर, पालक, लसुन, ब्लूबेरी, अद्रक, अनार वगेरा की बताई है तो दोस्तों आज के समय में बाहर का pollution, जहरी लेवायू और तत्वा सांस लेने से body में आ जाते हैं साथ ही junk food, fast food का चहन ये सब चीजों से body में toxins का निर्वान होता है ऐसे में free radicals, शरी में काफी बड़ी मातरा में उत्पन हो जाते हैं और इसकी वज़े से मनुष्य में काफी सारी और काफी गंबिर समस्याएं बीमारियों का प्रवेश होता है तो इससे लड़ने के लिए हमें सबसे पहले सभी चीजों के पहले इस्तेमाद हो सकता था ये सब चीजों का फल सिब जुका लेकिन अभी के टाइम में ज़्यदा और एक वेल्यू की और ज्यादा एक अक्षिटेंट वालों की चीजों की जबुर्वत हमें पढ़ते हैं यानि कि पहले हजारों में और एक वेल्यू हो तो काम चल जाता था लेकिन अब लाखों में औरे क्वेली हो ऐसे health supplements और food supplements हमें चाहिए जिसमें नोनी का बेतरन कारिय तो हम जानते ही है लेकिन आज उससे भी बड़ा स्त्रोथ हम देखने वाला है साथी दोस्तों ये antioxidants वाली regular फल सबजिया अभी pesticide वाली और कुरुत्रिम तरह से उगय गई होने की वज़े से शरी में खास कुछ फाइदा करती नहीं है पहले के समय में कुद्रती तरह से उगय गई गई सबजिया फल टमाटर गोपी सेव केले ये सब मिलते थे तो ये काफी फाइदा करता है लेकिन आज के समय में ये सब चीज़े रासाइनी खाद से उगय जाती इसलिए इन में अभी anti-oxilurance की मातरा कम हो रही है जिसको खाने से शरी को ज्यादा फाइदा नहीं हो सकता और काफी सारी बड़ी मातरा में अभी रोग भी फेलने लगे उसकी मातरा और उसके capacity काफी ब करता होगा किसी को ये अच्छा नहीं लगता होता खाने में तीस तरह कूल मिलाकर सभी वज्ज़े से हमारा शरी एंटी और वाले चीज़ों से वंचित रह जाता है और इसलिए इन बड़ती सास्ते समय से लड़ने के लिए ज्यादा एंटी वाले पदार थी सरूर पड़त करती है और वाइगना निकों ने पिछले सांट सालों की मेहनत के बाद एक एसे मोलेक्यूल की शोध की जो एंटी ओप्सिवनिका पावर आउस कहा जाता है और उसका नाम है एस्टाखजांति और बहुत सी मचलिया एस्टाखजांतिन खाती है इसलिए वो लंबी छलांग लगा सकती है पानी में साथ ही लंबे समय तक जीवित रहती है तो सवाल यह उठता था कि यह मचलिया आखिर क्या खाती है जो इतनी हेल्दी रहती है दोस्तों यह एक हेमट कोकस प्लूवियस नाम की आलगी लाल कलर की ली या शेवाल सीधी भाशा में हम बोल सकते है उसको खाती है यह सब मचलिया जो यह आलगी बरफिल प्रदोशों के तालब और समूंदर में पाई जाती है दोस्तों एक्ष्टाजान्थिंग की ओक्सिजन रेडिकल एबसॉर्बंस केपेसिटी 28,222,200 है इसलिए इसे king of antioxidant कहा जाता है और मचलियों के मुकाबले लाल अलगी म 1000 गुना ज्यादा 10,000 मिली ग्राम से 30,000 मिली ग्राम इंटाजास्टिंग पाया जाता है तो दोस्तों आप भी इसे खाकर हेल्दी रह सकते हैं क्योंकि हम आपके लिए एक्ष्टाजान्थिंग का स्तरोच सीधा आपके घर तक लेकर आये हैं टीमेक्स एक्ष्टाजान्थि का the king of antioxidants का source है दोस्तों बहुत सी एस्टाजान्थीन मेन्यूफेक्चरिंग के दो रांग खुले तालाब में इसका निर्मान किया जाता है और एंटी ओक्ष्टाजान्थ वाली कोई भी चीज खुली हवाम में छोड़ने से वह वातारमने oxidation की क्रिया कर लेता है जिसके बाद वो किसी भी कामकार नहीं रहता इसलिए टीमेक्स एस्टाजान्थिन का manufacturing ट्यूब में किया जाते है और बोटल में भी इसे capsule के फॉर्म में पैक किया जाता है बाहर से एकदम airtight capsule के रूप में इसे पैक किया जाते है और इसके अंदर एस्टाजान्थिन का powder भरा जाता है जिससे कभी capsule का power चला नहीं जाएगा अगर आपने बोटल खोल दी तो भी और बाहर गाओ जाते वक्त भी अगर आप सिर्फ 2-3 capsule बेग में ले जाना चाहेंगे तो भी easily carry कर पाएंगे उसका power नहीं जाएगा हवा में रहने से बात भी क साथ ही एस्टाजान्थिन capsule हमने किसी मसली को मार कर नहीं बनाई बलकि कुदरती एस्टाजान्थिन का बड़ा सरुक लाल कलर की आलगी में से बनाई है इसलिए यह प्योर वेजिटेरियन है साथ ही यह जी एमपी एपसाई हलाल सर्टिकाइट प्रोड़क है जो कि इंटरन इसलिए सुबह उठने के बाद खाली पेट एक केप्शूल इसकी खाए और रात को खाना खाने के बाद एक केप्शूल खानी है यानि कि एक दिन में टोटल दो केप्शूल खानी है और अठरा साल से उपर के उम्रके लोग इसका सेवन कर सकते हैं छोटे बच्चे प्रेग 10 दिन के खोराग जीतना पोश्णा सिर्फ एक एकसा एस्टाजान्थिंग केप्शूल खाने से मिल जाता है। और इसका सेवन आप अभी से कल से श्टार्ट कर दें क्योंकि ये विमारी व्यक्ति के लिए संजीवनी और स्वस्थ व्यक्ति के लिए वर्दान साबित होता है। तन्यवाद।